नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एनडीसी के डिजिटल प्लेटफॉर्म के ऊपर। तो आज हम पॉलिनोमियल के ऊपर एक और नए टॉपिक के ऊपर बात करेंगे जिसका नाम है द्विघात समीकरण। तो इससे पहले हमने क्या पढ़ा था, रेखिक समीकरण के बारे में हम पढ़ चुके थे, रेखिक समीकरण के बारे में। अब रेखिक समीकरण क्या होती है, रेखिक समीकरण जिसकी घात क्या होती है, वन होती है, ठीक है, जिसकी घात वन होती है, मत घात वन का मतलब जिसकी मैक्सिमम पावर कितनी होती है, वन होती है, ठीक है। तो वन तक हम पढ़ चुके हैं और साथ ही साथ साथ में हमने क्या पढ़ा कि इसके शून्य किस तरीके से निकाले जा सकते हैं, इसकी घात कितनी है, इसके जो कॉफिशिएंट है, गुणांक कितना है, ये हम सीख चुके थे। क्या क्या सीख चुके थे, देखो गुणांक के बारे में हम सीख चुके थे और घात या फिर डिग्री, ठीक है, साथ में शून्यांक, शून्यांक कह सकते हैं या फिर हम कह सकते हैं मूल कह सकते हैं या फिर हम कह सकते हैं रूट ज्ञात करने अपने सीख चुके थे। थोड़ा सा हम इसके ऊपर एक छोटा सा रिवीजन करेंगे, उसके बाद में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको एक प्रश्न यहाँ से देखने की पूरी पूरी संभावना पेपर के अंदर है। तो आज की क्लास को बिल्कुल लास्ट तक देखना और उसके अंदर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपने कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, ठीक है। अब देखो गुणांक क्या होता है, गुणांक क्या होता है, गुणांक होता है जो हमारी चर राशि है, चर मतलब जो अज्ञात राशि है और अज्ञात का मतलब जो एक्स वाई जो हम मानते हैं वो वाली जो राशियां होती है उसका जो साथी होता है ना, साथी, जैसे एक्स स्क्वायर है, इसका साथी कौन है, ये दो है, तो ये जो साथी होता है वो होता है इसका गुणांक या फिर हम कह सकते हैं ये इसका क्या होता है, कॉफिशिएंट होता है। जैसे मान लो मैं यहाँ पर लिखूं दो इंटू दो इंटू दो और साथ में y। अगर मैं कह दूं कि y का कॉफिशिएंट क्या है या y का गुणांक क्या है, गुणांक देखो क्या होगा, दो दूनी चार दूनी आठ, तो इसको हम आठ वाई लिख सकते हैं। तो y का कॉफिशिएंट या फिर गुणांक क्या हो जाएगा अपना, एट जो है ये कॉफिशिएंट या फिर हमारा गुणांक हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में देखो डिग्री सीखा था हमने, ये देखो डिग्री का मतलब क्या होता है, इसका मैंने एग्जाम्पल आपको बताया था कि जब हम कोई भी जैसे एजुकेशन करते हैं, कुछ पढ़ते हैं, जैसे मान लो आपने एमए किया हुआ है और मैं अगर आपको पूछूं कि आपने क्या किया हुआ है तो आप क्या बोलोगे, एमए किया हुआ है। ये तो नहीं कहेंगे कि दसवीं की हुई है, बारहवीं की हुई है या बीए की हुई है। तो हम क्या बताते हैं, जो मैक्सिमम अपनी होती है, मैक्सिमम पावर जो होती है हम वो वाली बताते हैं। तो घात का भी यही सिस्टम है कि अपने क्या बताएंगे इसके अंदर मैक्सिमम पावर जो होती है अपने उसी को डिनोट करते हैं, ठीक है। जैसे मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ A X square plus B X plus C, ठीक है। तो इसमें देखो एक्स की पावर दो है, एक्स की पावर वन है, तो यहां पर हम बताएंगे मैक्सिमम वाले, कौन से बताएंगे, मैक्सिमम वाले, ठीक है। मैक्सिमम पावर कितनी है, दो है, ठीक है। अब ये बताओ कि अगर मैक्सिमम पावर दो है तो इस समीकरण को हम क्या कहेंगे, ये हम पढ़ चुके हैं, जो हमने डिवाइडेशन पढ़ा था कि घात के आधार पर तीन तरह की होती है, एक होती है रेखिक, एक होती है द्विघात और एक होती है त्रिघात, ठीक है। रेखिक का मतलब देखो क्या था हमारा, रेखिक, रेखिक का मतलब वन डिग्री, वन डिग्री का मतलब क्या हो गया, जिसकी घात क्या होगी, मैक्सिमम पावर एक होगी, मतलब उसका रूप क्या होगा, A X plus B type की। उसके बाद में हमने पढ़ा था द्विघात, ठीक है, द्विघात क्या होती है, जिसकी पावर क्या होती है, दो होती है, तो हम इसको क्या कहेंगे, द्विघात समीकरण, द्विघात समीकरण। और ये हम पहले पढ़ चुके हैं और पिछले वीडियो अगर आपने नहीं देखे तो अगर वो आप वीडियो देखते हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट रहेगा, ठीक है। अब देखो द्विघात में क्या होता है, टू डिग्री बोलते हैं इसको, और इसकी जो मानक समीकरण होती है A X square plus B X plus C, ये अपने को याद करना पड़ेगा, ये अपने को याद करना पड़ेगा। रेखिक समीकरण की जो मानक समीकरण क्या होती है, ए एक्स प्लस बी, द्विघात की क्या होती होती है, A X square plus B X plus C, ये क्या होती है, इनकी मानक समीकरण होती है, ठीक है। उसके बाद में देखो त्रिघात, एक लास्ट देख लो, त्रिघात, और त्रिघात को हम क्या कह, कह सकते हैं, three degree equation. Three degree का मतलब मैक्सिमम पावर will be three, ठीक है, मैक्सिमम पावर जो होगी वो अपनी क्या होगी, तीन होगी, A X cube plus B X square plus C X plus D, ये क्या होगी अपनी, ये अपनी त्रिघात समीकरण की मानक समीकरण होती है। अगर ये आपने नोट नहीं किए तो ये आपको नोट करने हैं कि रेखिक समीकरण जिसको हम क्या कहते हैं, वन डिग्री कहते हैं, और इसकी मानक समीकरण होती है ए एक्स प्लस बी, ठीक है। और उसके बाद में देखो द्विघात, द्विघात इसको हम कहते हैं टू डिग्री, और टू डिग्री का मतलब उसकी जो स्टैंडर्ड समीकरण होती है, स्टैंडर्ड इक्वेशन होती है, वो होती है X square plus B X plus C. और उसके बाद में देखो क्यूबिक इक्वेशन या फिर त्रिघात जिसको हम कहते हैं थ्री डिग्री इक्वेशन, उसको देखो A X cube plus B X square plus C X plus D, इस तरीके से हम क्या करते हैं, इसको डिनोट करते हैं। अब हम क्या करते हैं, नेक्स्ट चलते हैं एक शून्यांक। शून्यांक का मतलब क्या होता है, देखो एक्स की वो वैल्यू जो उस समीकरण का मान क्या कर दे, जीरो रख दे, मतलब एक्स की वो वैल्यू मैं यहाँ पर रखूं, एक्स की कोई वैल्यू मैं यहाँ पर रख दूं, जिससे क्या हो जाएगी, ये पूरी इक्वेशन क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। जीरो हो जाएगी जिस वैल्यू के ऊपर, वो वैल्यू ही हमारा क्या होगा, शून्यांक होगा, या फिर वो वैल्यू ही अपना क्या होगा, रूट होगा, या फिर हम कह सकते हैं कि वो अपना क्या होगा, एक मूल होगा, ठीक है। तो अब देखो अभी तक अपने गुणांक निकाल, जो शून्यांक निकालना वो सीखा है, वो आपने किसका सीखा है, वो हमने सीखा है रेखिक समीकरण का, रेखिक समीकरण, रेखिक समीकरण का हम सीख चुके हैं। क्यों सीख चुके हैं, क्योंकि रेखिक समीकरण का निकालना बहुत ज्यादा इजी होता है। अब द्विघात का जो है हमने अभी तक आपने देखा होगा किसी भी क्वेश्चन में हमने उसका शून्यांक नहीं निकाला, मतलब एक्स की वैल्यू हमने नहीं निकाली। उसका रीजन अभी आपको समझ में आएगा। पहले देखो कि रेखिक समीकरण का हमने कैसे सीखा था। जैसे मैं लिखूं टू एक्स प्लस वन, ये अपना क्या है, पी एक्स है। तो मैंने कहा कि जब भी आपको किसी संख्या का शून्यांक निकालना होता है या x की वैल्यू निकालनी होती है तो हम जीरो में क्या कर देते हैं, पी एक्स इक्वल टू क्या कर देते हैं, जीरो कर देते हैं। तो यहाँ पर अपना क्या है, ये पी एक्स दिया हुआ, तो पी एक्स की वैल्यू क्या कर दो, जीरो कर दो। ये देखो टू एक्स प्लस वन, ये है अपना पी एक्स, तो पी एक्स equal to zero, ये मैंने ज़ीरो कर दिया। अभी क्या करना है मुझे मुझे निकालनी है x की वैल्यू। X की वैल्यू कैसे निकालेंगे? देखो एक साइड कर लेते हैं, जो अननोन वैल्यू होती है उसको कर लेते हैं एक साइड, ये यहाँ पर पड़ी है, ठीक है, इक्वल टू, और ये माइनस प्लस जो है उधर जाकर क्या हो जाएगा, माइनस का होगा, ठीक है। जैसे हम कहीं बाहर जाते हैं तो हम क्या करते हैं, ड्रेस चेंज करके जाते हैं, वैसे भी वैसे ये भी वन जो है अपनी ड्रेस चेंज कर कर जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा प्लस की जगह माइनस का वन, और x equal to minus one by two. बस यही तरीका अपना क्या है, ये अपना शून्यक निकालना का तरीका है। अभी तक हमने यही तरीका सीखा है, उसके अलावा आपने देखा होगा कि हमेशा ही पावर हमने इसकी वन ली थी, ठीक है। अब let us suppose अब आता है, जैसे मैं यहाँ पर लिखता हूँ x square plus two x plus one, ठीक है। अब ये भी तो एक बहुपद है, और बहुपद होने की शर्त क्या थी कि पावर नेगेटिव नहीं होनी चाहिए, पावर फ्रैक्शनल या भिन्नात्मक नहीं होनी चाहिए, और पावर जो है वो पॉइंटों में नहीं होनी चाहिए। ऐसा कुछ यहाँ पर नहीं है, इसका मतलब ये क्या है, ये हमारा एक बहुपद है। तो इसका भी तो हमें शून्यांक निकालना आना चाहिए, इसका भी शून्यांक क्या होगा वो हमें यहाँ पर आना चाहिए। तो वो कैसे निकालेंगे, आज की क्लास में हम उसी के ऊपर जो है डिस्कशन करेंगे कि कैसे शून्यांक या मूल जो है कैसे ज्ञात करते हैं, या फिर हम रूट किस तरीके से ज्ञात करते हैं, ठीक है। उस पर चलने से पहले कुछ मेन बातों के ऊपर थोड़ा सा और डिस्कशन करते हैं। ये देखो यहाँ पर क्या है, द्विघात समीकरण। अब सबसे पहले ये देखो कि इसकी मानक इक्वेशन क्या होगी, मतलब स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या होगी, और ये स्टैंडर्ड इक्वेशन हम क्यों पढ़ते हैं, जिससे हम देख सकें कि क्या समीकरण जो है इस रूप में है। अगर इस रूप में है इसका मतलब वो क्या हो जाएगी, द्विघात समीकरण हो जाएगी। अब देखो मानक इक्वेशन क्या होती है इसकी, देखो a x square plus b x plus c, ये क्या है अपनी मानक समीकरण है या फिर standard form of quadratic equation, ठीक है। ये है अपनी स्टैंडर्ड फॉर्म जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन की स्टैंडर्ड फॉर्म है, ठीक है। अब इसके अंदर देखो क्या है, सबसे पहले इसकी पावर कितनी है, इसकी घात कितनी है, इसकी डिग्री कितनी है। देखो घात कितनी है, या फिर मैं कह दूँ कि डिग्री, इसकी डिग्री कितनी है, इसकी डिग्री यहाँ पर दिखाई दे रही है दो। दो ही क्यों, दो इसलिए क्योंकि मैक्सिमम पावर जो है वो हमारी कितनी है, टू है, इसलिए ये जो डिग्री है अपनी क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी। साथ ही साथ में कुछ और चीजें देखते हैं कि एक्स स्क्वायर का गुणांक कितना है, ए है, एक्स का गुणांक कितना है, एक्स का गुणांक जो है अपना बी है, ठीक है। ये अपने को पता होना चाहिए कि गुणांक हम कैसे देखते हैं और हम घात किस तरीके से देखते हैं, ठीक है। अब जो भी आपको इस रूप में दिखाई देगा वो सभी क्या हो जाएगी, अपनी द्विघात समीकरण हो जाएगी, ठीक है। अब देखो इसको जो शून्यांक निकालने का तरीका है वो हमारा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वो हमारा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। सबसे पहली बात देखो, a x plus b equal to zero था, ठीक है। तो हम यहाँ पर x की वैल्यू कैसे निकालेंगे, a x equal to minus का b, तो x इक्वल टू माइनस का b बटा ए। कितनी वैल्यू आई है यहाँ पर x की, x की एक वैल्यू आई है। एक वैल्यू क्यों आई है, क्योंकि x की जो घात है, x की जो मैक्सिमम पावर है वो यहाँ पर हमारी कितनी है, वन है, इसलिए एक ही हमारा जो है x की वैल्यू है। अब देखो यहाँ पर x की मैक्सिमम वैल्यू कितनी है, दो है, तो यहाँ पर हमें कितने मान मिलेंगे, x के दो मान मिलेंगे। मतलब कि हमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन के अंदर दो घात है, इसीलिए हमें वहां पर x की दो वैल्यू मिलेगी। अब कल को यहाँ पर a x cube plus b x square plus c x plus d अगर ये होता, ठीक है, मतलब त्रिघात समीकरण अगर यहाँ पर होती तो यहाँ पर कितने मूल मिलते या फिर कितने रूट और कितने शून्यांक मिलते। पावर मैक्सिमम तीन है, इसलिए हमें यहाँ पर भी तीन देखने को मिलते। मतलब यहाँ पर हम x की एक वैल्यू निकालते थे रैखिक समीकरण में, ठीक है, एक मान निकलता था। ये है हमारा द्विघात, ठीक है, यहाँ पर हमारे कितने मान निकलेंगे, दो वैल्यू निकलेगी, ठीक है, दो वैल्यू जो है। अब देखो कभी आपको क्यूबिक इक्वेशन दे दे और, और पूछ लिया जाए कि इसके कितने मान निकाले जा सकते हैं, x के कितने शून्यांक होंगे, तो कितने बताओगे, तीन मैक्सिमम पावर है तो तीन मान यहां पर निकाले जा सकते हैं, ठीक है, थ्री वैल्यूज आर पॉसिबल, ठीक है, कितनी वैल्यू पॉसिबल है, तीन वैल्यू पॉसिबल है। लेकिन अगर आपको पूछ लिया जाए ये क्वेश्चन, n घात वाली समीकरण के कितने मूल होंगे, कितने मूल या कितने रूट या फिर कितने शून्यांक होंगे। देखो जितनी घात होती है अपने उतने ही x के मान निकलते हैं। यहाँ पर एक घात थी, एक मान निकला था, दो घात थी, दो मान निकले थे, तीन घात थी तो कितने मान निकले, तीन मान निकले। अभी यहाँ पर कितने घात है, n घात है, तो x के कितने मान निकलेंगे, n मान निकलेंगे। कितने मान निकलेंगे, x के n मान निकलेंगे। ये चीज आपको याद रखनी है क्योंकि पेपर में पूछे जाने की संभावना इस टाइप के क्वेश्चन की बहुत ज्यादा रहती है, ठीक है। अब देखो, अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। अब देखो मूल एक निकलता था, ठीक है, रेखिक में एक मूल निकलता था, ठीक है। अब यहां पर देखो, यहां पर कितने निकलेंगे, दो मान निकलेंगे। अब दो मान कैसे कैसे हो सकते हैं, देखो दोनों मान समान भी हो सकते हैं, दोनों मान अलग अलग भी हो सकते हैं। अब ये हम कैसे पता लगाएंगे कि मान समान होंगे या अलग अलग होंगे, ये वीडियो के लास्ट तक आपको पता लग जाएगा, ठीक है। अब हम मेन टॉपिक के ऊपर बढ़ते हैं और साथ ही साथ में देखते हैं कि इन क्वेश्चन के साथ में हमें कैसे डील करना है, कैसे हमें एक्स के जो है शून्यांक निकालने और कैसे हमें पता लगाना है कि वो मान जो है वो हमारे इक्वल होंगे या फिर अलग अलग होंगे, ठीक है। अब इसके ऊपर हम बढ़ते हैं।
अब देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, द्विघात समीकरण का मानक रूप क्या है, A x square plus B x plus C. यही मैंने आपको बताया था, एक A x square plus B x plus C, ये अपना क्या है, स्टैंडर्ड फॉर्म या फिर मानक रूप है, ठीक है, ये अपना मानक रूप है। अब देखो, अब मेन पॉइंट आता है कि कैसे हम निकालेंगे शून्यांक, कैसे निकालेंगे। मैं शून्यांक कह सकता हूं या फिर x की वैल्यू, ये हमें कैसे निकालनी है, ये हमें अब यहाँ पर सीखना है। देखो ये हमने बचपन में एक तरीका किया था, जैसे ही मैं आपको बताऊंगा आपको याद आना स्टार्ट हो जाएगा कि जैसे यहां पर मैं एक two x square plus five x minus twelve ये हमें दिया जाता है, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है, इसके x के मान निकालने ना, तो अपने फर्स्ट स्टेप देखो यहां पर क्या रहेगा, पहले नंबर वाली मतलब एक्स स्क्वायर वाली और लास्ट नंबर वाली ये हम वैसे की वैसे लिख देंगे थोड़ा सा गैप में। देखो टू एक्स स्क्वायर और यहाँ पर बारह, ये हमने क्या कर दिया, वैसा का वैसा लिख दिया। अब देखो यहाँ पर है पांच एक्स, ठीक है, पांच एक्स है। अब पांच एक्स के हमें ऐसे टुकड़े करने हैं कि जोड़ने पर हमारा पांच एक्स आए और उन दोनों डिजिट्स को गुणा करने पर हमारा कितना है, बारह दूनी चौबीस, बारह दूनी चौबीस, चौबीस और यहाँ पर है माइनस और यहाँ पर है प्लस, तो प्लस इंटू माइनस माइनस, मतलब हमारा यहाँ पर जो दो डिजिट हम लिखने वाले हैं उन दोनों डिजिट का गुणनफल है वो आना चाहिए माइनस चौबीस और जोड़ जो है हमारा क्या आना चाहिए, पांच आना चाहिए, ठीक है, पांच आना चाहिए प्लस का। तो देखो कैसे करेंगे, दो चार प्रश्न जैसे आप देखोगे तो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो आपको शुरुआत के चार पांच क्वेश्चन आपको डायरेक्ट देखने हैं, ठीक है। अब देखो यहां पर है पांच एक्स, तो मैं यहां पर लिख देता हूं आठ एक्स माइनस तीन एक्स। देखो मैंने क्या बताया था आपको कि जोड़ने पर संख्या जो आनी चाहिए जो हमारी ये वाली आनी चाहिए, और गुणा करने पर मतलब इन दोनों को गुणा करने पर जो संख्या आनी चाहिए इन दोनों के मतलब कि जोड़ने पर b के इक्वल, देखो यहां पर क्या है b के इक्वल, दोनों को जोड़ने पर इसको और इसको मैं जोड़ूं तो b के इक्वल आना चाहिए, ठीक है। और गुणा करने पर, गुणा करने पर a और b, a और c के गुणा के इक्वल आना चाहिए, ठीक है। अब देखो आठ तीय चौबीस, चौबीस प्लस इंटू माइनस माइनस, ठीक है, मतलब गुणा करने पर तो हमारा ए बी के बराबर आ रहा है। अब देखो अब यह है जोड़ने पर हमारा पांच एक्स के बराबर आना चाहिए, ठीक है। तो देखो आठ एक्स माइनस तीन एक्स, आठ में से तीन गए पांच और यहाँ पर x चल रहा है तो x, तो मतलब अपना ये जो है फैक्टर सही होगा, ठीक है, ये जो है अपना यहाँ पर टुकड़ा हो जाएगा। अब देखो आगे कैसे करेंगे, अब देखो ये संख्या और इन संख्या में क्या कॉमन है, देखो दो कॉमन है, ठीक है, मैंने दो लिख दिया। साथ ही साथ में क्या कॉमन है, इधर एक्स स्क्वायर है, इधर एक्स है, तो एक एक्स कॉमन आ रहा है, ठीक है। अब मैंने एक तरीका बताया था कि जब भी किसी संख्या को कॉमन लेते हैं इसका मतलब उस संख्या का भाग लगाना, ठीक है। अब देखो 2x का कॉमन लिया मैंने, देखो 2x स्क्वायर में से मैंने 2x कॉमन लिया, कॉमन लिया इसका मतलब इसके अंदर भाग लगाओ। देखो दो से दो कट गया, एक्स स्क्वायर था, मतलब एक्स स्क्वायर का मतलब होता है एक्स इंटू एक्स, और बटा में अपना एक्स है, ठीक है। तो एक्स से एक्स गया, कितना बच जाएगा यहाँ पर, बचेगा एक्स, ठीक है। यहाँ पर मैंने 2x कॉमन लिया तो अपना यहाँ पर क्या आएगा, अंदर x आएगा, और ये x कैसे आया मैंने यहाँ पर आपको बताया भाई, कॉमन लेने का मतलब होता है उसका भाग लगाना, ठीक है। अब उसके बाद में देखो, अब देखो, अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर है एट एक्स, ये है एट एक्स। अब अपनों ने कॉमन टू एक्स लिया तो टू एक्स का भाग लगाकर देखो, एक्स से एक्स कट के दो एकम दो, दो दूनी दो चौके आठ, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। बीच में साइन कौन सा, प्लस का, तो ये लो प्लस का साइन आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से अपने क्या लेंगे, कॉमन लेंगे। इन दोनों में से तो हमने कॉमन ले लिया, अब यहाँ पर बचता है हमारा, ठीक है। अब ये, अब यहाँ पर भी हमें क्या है, कॉमन लेना है। अब देखो यहाँ पर क्या कॉमन आ रहा है, यहाँ पर हमारा थ्री, यहाँ पर तीन एक्स और बारह है, ठीक है। तो बारह और तीन में क्या कॉमन आएगा, तीन कॉमन आ जाएगा, ठीक है, तीन कॉमन आएगा, और विद नेगेटिव साइन, ठीक है। नेगेटिव हमें जो है यहाँ पर कॉमन लेना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर भी माइनस कॉमन, यहाँ पर भी माइनस कॉमन, तो मैं अंदर ले लेता हूँ, बाहर जो है मैं एक माइनस का तीन ले लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद में देखो, अब देखो यहाँ पर तीन एक्स में से मैंने जो माइनस का तीन एक्स था उसमें से माइनस का तीन मैंने कॉमन ले लिया, लो माइनस का तीन कॉमन ले लिया, माइनस से माइनस गया, तीन से तीन गया, तो यहाँ पर कितना आएगा, एक्स आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद में देखो यहाँ पर है बारह, यहाँ पर माइनस के बारह, यहाँ पर है माइनस के तीन, तो माइनस से माइनस गए तीन एकम तीन, तीन चौके बारह, तो कितना आ जाएगा, प्लस का चार। अब देखो एक चीज यहाँ पर ब्रैकेट में हमेशा ही सेम चीज आनी चाहिए, ब्रैकेट में हमेशा ही हमारी सेम चीज आनी चाहिए। अगर सेम संख्या नहीं आ रही है इसका मतलब क्वेश्चन जो हमने किया है वो गलत है। तो ब्रैकेट के अंदर जो हमारा यहाँ पर आएगा ये हमेशा ही सेम आएगा, ठीक है, सेम आएगा। अब देखो उसके बाद में हमें क्या करना है, अब देखो ये पूरी जो समीकरण है इसके अंदर क्या क्या आ रहा है, देखो ये x प्लस, अब इसको इस तरीके से लिखेंगे x प्लस फोर और टू एक्स माइनस थ्री, मतलब कि बाहर बाहर वाले मैंने साथ में ले लिए और ये जो कॉमन संख्या थी वो मैंने यहाँ पर एक बार लिख दी, ठीक है, एक बार लिख दी, ठीक है। ये हमारे शून्यांक आ चुके हैं, देखो x प्लस फोर और x minus two x minus three, ये हमारे क्या आ गए, शून्यांक आ गए। लेकिन शून्यांक का मतलब तो x की वैल्यू होती है, यहाँ पर हमारी x की वैल्यू तो आई नहीं, यहाँ पर तो हमारी क्या आई है, समीकरण आई है, ठीक है। अब देखो एक चीज याद करो, जब आपको ऐसा दिया जाता था कि किसी समीकरण के मूल टू एक्स प्लस थ्री है। ये आपने देखा होगा किसी समीकरण के मूल टू एक्स प्लस थ्री है। अब आपको ये भी चीज याद होगी कि जब ऐसा दिया जाता था तो मैं इक्वल टू क्या रखता था, जीरो रखता था। फिर मैं क्या करता था, टू एक्स इक्वल टू माइनस का थ्री और एक्स इक्वल टू माइनस का थ्री बटा दो। ठीक है, मतलब कि हमें क्या करना पड़ेगा यहाँ पर, प्रत्येक के इक्वल टू में हमें क्या रखना पड़ेगा, जीरो रखना पड़ेगा। ठीक है, अब देखो, देखो अगला स्टेप अपना क्या है, x plus four equal to zero और two x minus three equal to zero. और ये मैं जीरो क्यों लिखा है ये मैं आपको बता चुका हूं पिछले वीडियो में कि जब भी मुझे दिखाई देता है कोई इस तरीके की समीकरण जो हमारे इक्वेशन की मूल है और मैं जहां पर मूल शब्द देखता हूं मुझे इक्वल टू जीरो याद आता है, मुझे इक्वल टू जीरो याद आता है, तो मैंने इक्वल टू में जीरो कर दिया। ठीक है, तो x बराबर यहाँ पर माइनस का चार और यहाँ पर देखो two x equal to three, क्योंकि माइनस का थ्री जब इधर आएगा तो वो क्या आ जाएगा, प्लस का थ्री। अब देखो x equal to three by two, तो x की वैल्यू यहाँ पर थ्री बाई टू और x की वैल्यू माइनस का फोर, x की वैल्यू माइनस का फोर और x की वैल्यू हमारी आ जाएगी थ्री बाई टू। तो मैंने जैसा आपको बोला था कि x स्क्वायर है, इसका मतलब वहां पर हमें दो मान मिलेंगे, तो ये दो मान हमें यहाँ पर मिल चुके हैं। एक चीज और मैंने बोली थी आपको कि जो मूल है वो इक्वल टू होंगे या फिर अलग अलग होंगे। तो यहाँ पर देखो ये मूल कैसे हैं, मूल जो है हमारे अलग अलग हैं, मूल जो है हमारे अलग अलग हैं। तो हम ये देखकर बता सकते हैं, ये टुकड़े देखकर बता सकते हैं कि मूल जो है वो समान होंगे या फिर असमान होंगे। ठीक है, अब देखो नेक्स्ट कुछ क्वेश्चन की और प्रैक्टिस करते हैं जिससे हमें और ज्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। अब देखो एक सवाल यहाँ पर दिया गया है x square plus two x plus one, ये हमें यहाँ पर दिया गया है। तो फर्स्ट स्टेप अपना क्या था, पहली क्वांटिटी जो है वो वैसे की वैसी और लास्ट वाली वैसे की वैसी। मेन जो लोचा है वो कहाँ पर है, वो बीच वाले के ऊपर है। ठीक है, बीच वाले के लिए अपने को क्या करना पड़ता है कि जो योग है, जोड़ जो है, ये तो हमारा आना चाहिए बी के बराबर, मतलब इस संख्या के बराबर, मतलब कि जोड़ जो है हमारा टू आना चाहिए। और जो, जो यहाँ पर गुणा है इन संख्या का गुणा, गुणा जो है वो आना चाहिए ए और सी के बराबर, मतलब ए का गुणांक वन है और यहाँ पर सी का गुणांक वन है। ठीक है, मतलब कि जो गुणा आना चाहिए, देखो ए और सी, ए क्या है, ए है वो एक्स स्क्वायर का गुणांक, सी जो है क्या है, यहाँ पर आने वाली संख्या, एक्स स्क्वायर का गुणांक कितना है, वन है, सी का गुणांक कितना है, वन है। ठीक है, मतलब कि यहाँ पर जो संख्या लिखने वाले हैं उन दोनों संख्या का गुणनफल जो है, मतलब गुणा जो है वो तो हमारा वन आना चाहिए, और जो जोड़ है वो कितना आना चाहिए, बी के इक्वल, बी हमारा कितना है, दो है, तो ये हमारा आना चाहिए दो के बराबर। अब ये कैसे आएगा, देखो इस दो के टुकड़े में देखो कैसे कर देता हूं, मैं x प्लस एक्स किया, ठीक है, देखो x और x टू एक्स, चलो जोड़ करने पर हमारा टू ही आना चाहिए था, मतलब कि बीच वाली संख्या के बराबर आने चाहिए थी, बीच वाली संख्या हमारी आ जाएगी जोड़ने पर। अब गुणा करने पर देखो क्या आना चाहिए था, यहाँ पर क्या है एक्स स्क्वायर और वन, कितना आना चाहिए था, एक्स स्क्वायर इंटू वन, कितना आना चाहिए था, एक्स स्क्वायर आना चाहिए था। अब इसको गुणा करो, देखो x into x, x square आ रहा है, इसका मतलब ये टुकड़ा जो है हमारा बिल्कुल करेक्ट है। अब उसके बाद में देखो क्या स्टेप था, इन दोनों संख्या में से हमें कुछ कॉमन लेना है और यहाँ से हमें कुछ कॉमन लेना है। अब देखो इनमें से क्या कॉमन आ रहा है, हमारा कॉमन आ रहा है एक्स, ठीक है, एक्स हमने यहाँ पर कॉमन ले लिया, ठीक है। अब देखो जब एक्स स्क्वायर है, देखो एक्स स्क्वायर है और कॉमन लेने का मतलब क्या होता है, उस संख्या में भाग लगाना, लो एक्स का भाग लगा दिया तो एक्स स्क्वायर से एक पावर कट जाएगी तो कितनी बच जाएगी, एक, खाली एक्स बच जाएगा। अब यहाँ पर देखो एक्स और यही हमने कॉमन ले लिया तो उसी संख्या का भाग तो कितना आएगा, वन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर प्लस था ही पहले से और यहाँ पर आ जाएगा हमारा वन, ठीक है। उसके बाद में देखो, अब देखो x प्लस वन, यहाँ पर कुछ भी कॉमन नहीं है और कुछ भी कॉमन नहीं है, इसका मतलब वन कॉमन है। ये चीज हमें याद रखनी है, जब किसी भी संख्या में कुछ भी कॉमन नहीं होता तो वहां पर हमारा वन कॉमन होता है, ठीक है। अब देखो, अब x के अंदर से वन कॉमन लिया तो वन का भाग लगाएंगे तो हमारा वही संख्या आएगी, मतलब x ही आएगा, प्लस वन ही आएगा, क्योंकि वन के अंदर वन का भाग लगाओ तो कितना आएगा, वन ही आएगा, ठीक है। तो अब देखो, अब देखो उसके बाद में अब मैंने आपको ये बताया था कि जो ब्रैकेट वाले हैं वो एक साथ में लिख लेंगे, ठीक है। ब्रैकेट्स वाला x प्लस वन एक बार लिखेंगे और ब्रैकेट के बाहर वाला भी हम x प्लस वन एक साथ में लिख लेंगे, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट स्टेप अपना क्या था कि जब भी मैं इस फॉर्मेट के अंदर मूलों के रूप में कोई चीज देखता हूं या रूट्स के रूप में कोई वैल्यू देखता हूं तो मैं इक्वल टू में क्या कर देता हूं, जीरो कर देता हूं। देखो x plus one equal to zero और एक x plus one equal to zero, ये मैंने दोनों जीरो कर दिए। तो देखो x इक्वल टू कितना आ जाएगा, माइनस वन, और यहाँ पर हमारा x इक्वल टू क्या आ जाएगा, माइनस वन, ठीक है। देखो x की कितनी वैल्यू आनी चाहिए थी, x की दो वैल्यू आनी चाहिए थी, यहाँ पर हमने x की दो वैल्यू निकाल दी, x इक्वल टू माइनस वन और x इक्वल टू माइनस वन। अब देखो एक बात मैंने की थी कि कभी मूल समान आएंगे, कभी मूल डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग मूल जो है आएंगे, ठीक है, अलग अलग मूल आएंगे। पिछले क्वेश्चन में देखो अपना क्या था, मूल जो है वो क्या थे, अलग अलग थे। इसमें देखो मूल क्या है, दोनों ही हमारे क्या है, समान है, मूल समान होंगे, ठीक है, मूल समान होंगे। तो हमने क्या पता लगाया यहाँ पर कि इनके जो रूट्स है और जो मूल है वो हमारे क्या होंगे, समान होंगे, ठीक है। उसके बाद में देखो नेक्स्ट क्वेश्चन पे, अब देखो एक क्वेश्चन यहाँ पर है हमारे पास में x square plus eleven x plus thirty, ये तीस है। फर्स्ट स्टेप अपना क्या होता है, देखो फर्स्ट स्टेप जो है अपना ये है, ठीक है, देखो फर्स्ट स्टेप है कि एक्स स्क्वायर पहली वैल्यू और लास्ट वैल्यू को हम क्या लिख देते हैं, वैसा का वैसा लिख देते हैं, ठीक है। अब देखो, अब उसके बाद में क्या होता है कि अब यहाँ पर जो मैं दो संख्याएँ लिखना वाला हूँ उनका जो सम है मतलब योग है वो ग्यारह एक्स होना चाहिए और उनका गुणनफल मतलब गुणा कितना होना चाहिए, ए और सी का गुणा मतलब थ्री थर्टी एक्स स्क्वायर के इक्वल होना चाहिए। देखो ए पर क्या है एक्स स्क्वायर, सी पर क्या है थर्टी, इन दोनों के गुणनफल के बराबर होना चाहिए यहाँ पर जो मैं दो वैल्यू लिखता हूँ, ठीक है। अब देखो मैं यहाँ पर क्या लिखूंगा, छह एक्स प्लस पांच एक्स। देखो जोड़ने पर क्या आना चाहिए, ग्यारह एक्स आना चाहिए। देखो छह और पांच, छह एक्स प्लस पांच एक्स बराबर ग्यारह एक्स, यहां तक ठीक है। उसके बाद में ठीक है, उसके बाद में देखो इन दोनों को गुणा करने पर हमारा कितना आना चाहिए, थर्टी एक्स स्क्वायर आना चाहिए। तो गुणा करके देखो छह एक्स और पांच एक्स, ठीक है। देखो छह इंटू पांच तीस, एक्स और एक्स अपना एक्स स्क्वायर, इसका मतलब ये जो टुकड़े किए हमने बिल्कुल सही टुकड़े किए, ठीक है, बिल्कुल सही टुकड़े किए। अब एक चीज आपको दिमाग में आएगी कि ये टुकड़े जो किए हैं ये हमें कैसे पता लगेंगे कि छह एक्स प्लस पांच एक्स होंगे या फिर क्या होंगे, ये आपको प्रैक्टिस के साथ में पता, पता लगेंगे, ठीक है। प्रैक्टिस के साथ में चार पांच क्वेश्चन हमारे यहाँ पर हो जाएंगे। उसके बाद में जो अगली क्लास होगी वो एमसीक्यू की क्लास होगी, उसके अंदर पूरी क्लास के अंदर यही क्वेश्चन हमने डाले हुए हैं, ठीक है, यही क्वेश्चन हमने डाले, तो उसके अंदर काफी अच्छी अपनी प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। अब देखो इसके बाद में अपना अगला स्टेप था कॉमन लेने का। अब देखो एक्स स्क्वायर और छह एक्स, तो कॉमन क्या है, एक्स है, एक्स कॉमन ले लिया तो यहाँ पर एक्स बचेगा, और छह एक्स में से एक एक्स मैंने कॉमन ले लिया तो यहाँ पर अपना बच जाएगा छह। अब यहाँ पर देखो पांच एक्स प्लस थर्टी है, तो कॉमन क्या है, पांच है, तो ये आ जाएगा पांच कॉमन। अब देखो पांच एक्स बटा में क्या आ जाएगा, पांच से भाग किससे देना है, पांच से, ये लो पांच से, तो कितना है एक्स आ गया, प्लस प्लस यहाँ पर है थर्टी और बाहर कॉमन क्या लिया, जिस संख्या से कॉमन लेते हैं उससे हम क्या कर देते हैं डिवाइड, पांच एक पांच, पांच छह के तीस, ये आ गया एक्स प्लस छः। देखो अगला स्टेप अपना क्या था कि जो संख्याएं एक जैसी आती है उनको एक बार नीचे लिख लो और जो ब्रैकेट के बाहर है इनको साथ में लिख लो। अब देखो ये क्या है, ये मूल हमारे आ चुके हैं, लेकिन x की वैल्यू निकालने के लिए हमें इक्वल टू जीरो रखना पड़ता है। तो x प्लस छः इक्वल टू जीरो और x प्लस पाँच इक्वल टू जीरो, ये हमें यहाँ पर लिखना पड़ेगा। तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, देखो x इक्वल टू माइनस का छः और x इक्वल टू माइनस का पाँच, ठीक है। दो वैल्यू आई है, दोनों वैल्यू क्या है अलग अलग, दोनों वैल्यू क्या है यहाँ पर अलग अलग है, अलग अलग, ठीक है। देखो इस तरीके से हम क्या करेंगे, इसके टुकड़े करेंगे। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है x square plus x minus thirty, ठीक है। अब देखो इसको कैसे करेंगे, <clears throat> देखो अपना स्टेप ये होता है फर्स्ट <clears throat> और लास्ट एलिमेंट को लिखते हैं सेम टू सेम। ये एक्स स्क्वायर और ये माइनस है तो माइनस थर्टी हमने यहाँ पर लिख दिया। अब देखो अपने को जोड़ने पर तो आना चाहिए एक्स और गुणा करने पर कितना आना चाहिए, a into C, A into C मतलब माइनस का थर्टी एक्स स्क्वायर। ये संख्याएं हमारी <clears throat> जो है यहाँ पर गुणा करने पर आनी चाहिए। देखो जोड़ने पर आना चाहिए एक्स और गुणा करने पर ए इंटू सी के बराबर, ए है अपना एक्स स्क्वायर और सी है माइनस थर्टी, थर्टी तो माइनस थर्टी एक्स स्क्वायर अपना यहाँ पर आना चाहिए। ठीक है, अब देखो अगर मैं यहाँ पर प्लस का छः एक्स और माइनस का पाँच एक्स लिख दूं, ठीक है, तो देखो गुणा करने पर छः पंजा तीस, x into x x square, और ये है प्लस की संख्या और ये है माइनस की संख्या, तो माइनस का थर्टी एक्स स्क्वायर अपना आ रहा है, मतलब गुणा वाली चीज तो अपनी बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद में जोड़ करने पर अपना प्लस का एक्स आना चाहिए। देखो ये है प्लस का छः एक्स, ये है माइनस का पाँच एक्स। ठीक है, अब देखो क्या होगा कि जब अलग अलग साइन आते हैं, निशान अलग अलग आते हैं और उसमें हमें जोड़ या घटाव करना होता है, तो हमेशा ही हम क्या करते हैं, घटाव करते हैं। देखो निशान अलग अलग है तो हमेशा ही क्या करेंगे, घटाव करेंगे। तो छह में से पांच गया, एक बचेगा, मतलब एक एक्स बचा जाएगा। अब उसके बाद में निशान उस संख्या का जो संख्या हमारी क्या है, बड़ी है, बड़ी क्या है, छह किसका है, छह है प्लस का, तो ये प्लस का एक्स आ जाएगा। देखो प्लस का एक्स ही हमें चाहिए था और माइनस का थर्टी एक्स स्क्वायर हमें यहाँ पर चाहिए था, तो ये अपने क्या हो जाएंगे, टुकड़े यहाँ पर हो जाएंगे। अब देखो उसके बाद में अगला स्टेप अपना क्या था कि इसमें कॉमन लेना है और इसमें जो भी संख्या कॉमन है वो कॉमन लेना है। तो देखो x कॉमन आ रहा है, ये लो x, x जब कॉमन लेंगे तो यहाँ पर एक x बच जाएगा, तो ये x आ गया। और देखो छह एक्स में से ये x बाहर ले लेंगे तो बच जाएगा छः। अब उसके बाद में देखो यहाँ पर माइनस का पाँच कॉमन आ रहा है, देखो माइनस दोनों ही संख्या में कॉमन है, तो माइनस का जो साइन है यहाँ पर आ जाएगा कॉमन, और पाँच और थर्टी में क्या कॉमन है, पाँच कॉमन है, तो हमने यहाँ पर क्या लिख दिया, फाइव लिख दिया। उसके बाद में देखो x, पाँच एक्स में से जब पाँच बाहर निकालेंगे तो कितना बचेगा, x बचेगा, और थर्टी में से जब पाँच कॉमन निकालेंगे तो बचेगा छः। और यूं ना समझ में आए तो उस संख्या से डिवाइड करके देख लो। जैसे मान लो यहाँ पर देखना है कि कॉमन लेने पर यहाँ पर क्या संख्या आएगी, तो माइनस का पाँच एक्स बटा में ये संख्या, जो संख्या हमने कॉमन ली है तो ये लो, तो माइनस से माइनस पाँच से पाँच, तो कि, कितना बचेगा, एक्स बचेगा। उसके बाद में देखो यहाँ पर है माइनस का थर्टी और बाहर अपना क्या है, माइनस का पाँच। ठीक है, तो देखो इससे ये कट गया तो कितना बचेगा, छः, तो यहाँ पर हमने क्या लिख दिया, छः लिख दिया। ठीक है, इस तरीके से हम क्या लेते हैं, कॉमन लेते हैं। अब उसके बाद में कॉमन लेने के बाद में अब अगला स्टेप अपना था कि अपने को क्या करना है, अपने को इक्वल टू पहले तो वो संख्याएँ पास पास में ले लो, जो कॉमन है। देखो x प्लस छः और x प्लस छः दोनों में था तो हमने एक साथ में ले लिया। और ये देखो x माइनस पाँच। अब जब भी ऐसी कंडीशन में आ जाता है तो हम क्या करते हैं, हम इक्वल टू में क्या रख देते हैं? इक्वल टू में हम रख देते हैं ज़ीरो ठीक है? तो यहाँ पर रखो x प्लस छः इक्वल टू ज़ीरो और यहाँ पर x माइनस पाँच इक्वल टू ज़ीरो। तो x इक्वल टू क्या आ जाएगा? माइनस छः, क्योंकि जब छः इस साइड में आएगा तो निशान चेंज हो जाएगा और इधर आ जाएगा x इक्वल टू पाँच, क्योंकि माइनस का पाँच जब बराबर के इधर आएगा तो वो निशान चेंज होकर आएगा और अपना क्या आ जाएगा? फाइव आ जाएगा। ठीक है, ये अपना क्वेश्चन यहाँ पर हो चुका है। चलो देखो नेक्स्ट, एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स प्लस बारह। अब देखो फ़र्स्ट स्टेप होता है कि इन दोनों संख्याओं को सेम टू सेम लिख देते हैं, एक्स स्क्वायर और प्लस का बारह हम यहाँ पर लिख देंगे। उसके बाद में क्या है, देखो उसके बाद में है हमारा प्लस का सेवन एक्स, ठीक है। प्लस के सेवन एक्स को कैसे लिखेंगे, अपने को प्लस के सेवन एक्स के लिए ऐसे टुकड़े करने हैं, यहाँ पर दो वो टुकड़े लिखने हैं जिनको जोड़ने पर हमारा सात एक्स आए, लेकिन गुणा करने पर अपना कितना है, ए और सी के बराबर। तो देखो ए है अपना एक्स स्क्वायर और सी है अपना बारह, तो कितना आ जाएगा बारह एक्स स्क्वायर, मतलब गुणा करने पर हमारा कितना आना चाहिए, बारह एक्स स्क्वायर आना चाहिए। चलो लिखते हैं, देखो चार एक्स और तीन एक्स बीच में प्लस, देखो चार और तीन सात और एक्स साथ में तो सात एक्स आ जाएगा। गुणा करने पर देखो, देखो गुणा करके देखो चार एक्स और तीन एक्स, चार तीय बारह और एक्स और एक्स की गुणा होगी कितना बन जाएगा, एक्स स्क्वायर बन जाएगा। तो बारह एक्स स्क्वायर बनना चाहिए था और बारह एक्स स्क्वायर अपना बन रहा है। इसका मतलब ये जो टुकड़े हैं हमारे बिल्कुल करेक्ट टुकड़े हैं। अब उसके बाद में अगला स्टेप अपना क्या था कि हमें क्या लेना है, कॉमन लेना है। देखो एक्स स्क्वायर और यहाँ पर है चार एक्स, तो कॉमन आ जाएगा एक्स, एक्स कॉमन ले लिया। अब देखो एक्स स्क्वायर में से मैंने एक्स कॉमन ले लिया तो देखो एक एक्स से एक एक्स कट जाएगा तो कितना बचेगा, एक्स बच जाएगा। फिर उसके बाद में प्लस का निशान, प्लस का निशान, चार एक्स बटा में कॉमन जो संख्या ली उसका भाग लगाना, तो बटा में एक्स, तो एक्स से एक्स गया तो कितना बचेगा चार। उसके बाद में तीन और बारह के अंदर तीन कॉमन आएगा, ठीक है, तो यहाँ पर देखो तीन कॉमन लिया तो एक्स बच जाएगा, ये एक्स बच गया, प्लस का प्लस, देखो तीन है यहाँ पर और यहाँ पर है बारह, तो तीन कॉमन लिया है तो कॉमन लेते हैं उस संख्या का लगाते हैं भाग, तो कितना आएगा फोर, यहाँ पर आ जाएगा फोर। ठीक है, अब देखो अब अपना अगला स्टेप क्या होता है कि जो संख्याएँ एक जैसी है उनको लिख लो साथ में, ये लो एक जगह लिख ली एक्स प्लस फोर और यहाँ पर लिख लिया हमने एक्स प्लस थ्री। अब ऐसी कंडीशन में मुझे हमेशा एक ही चीज दिमाग में आती है कि मुझे क्या करना है, इक्वल टू जीरो करना है, ठीक है, इक्वल टू जीरो। तो ये देखो X plus four equal to zero और यहाँ पर x plus three equal to zero. देखो x equal to minus four और x equal to minus का थ्री, ये दोनों मूल कैसे हैं? दोनों मूल क्या है हमारे? अलग अलग है। दोनों मूल हमारे क्या है? अलग अलग है, ठीक है। उसके बाद में देखो एक क्वेश्चन और है, ये क्वेश्चन आप खुद से ट्राई करना, ठीक है। इसके फैक्टर आप खुद से ट्राई करना क्योंकि मैं आपको काफी क्वेश्चन करवा चुका हूँ, ठीक है। एक ये फैक्टर आप खुद से ट्राई करना, ठीक है। देखो उसके बाद में एक हमारा श्रीधर आचार्य फॉर्मूला होता है, ठीक है। ये फॉर्मूला डायरेक्ट एग्जाम के अंदर पूछा जाता है, एग्जाम के अंदर हमारा डायरेक्ट ही हमारा पूछा जाता है, ठीक है। अब देखो इसका क्या फॉर्मूला होता है, minus b plus minus b square minus four a c upon two a. ये अपना क्या है, श्रीधराचार्य फॉर्मूला है। अब ये b कहाँ से लाएँगे, a कहाँ से लाएँगे और c कहाँ से लाएँगे, ठीक है। अब देखो ये b, a और c, ये क्या होता है, देखो समीकरण क्या है, a x square plus b x plus c, ये अपनी इक्वेशन होती है। मतलब कि माइनस का b, मतलब जो संख्या ये है, ये वाली संख्या हमें कहाँ पर लिखनी है, बाहर लिखनी है, ठीक है। देखो b जो है किसका है, x का गुणांक होता है, x का गुणांक होता है, ये होता है हमारा x का गुणांक, x का गुणांक, ये भी हमारा क्या है, x का गुणांक। और a क्या होता है हमारा x स्क्वायर का गुणांक, और c होता है जो हमारा कांस्टेंट वैल्यू होती है, जो थर्ड वैल्यू होती है ये, ठीक है। ये फॉर्मूला एकदम अच्छे से याद करना पड़ेगा क्योंकि अगला जो पार्ट आएगा वो इसी फॉर्मूले के आधार पर आएगा। देखो टुकड़े तो हमें इसी तरीके से करने हैं, टुकड़े जो करना है हमें इसी तरीके से करना है, ठीक है। लेकिन ये कहीं और भी हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बस फॉर्मूला हमें याद करना है, फॉर्मूला अपने को क्या करना है, याद करना है। और पूछ लिया जाए कि ये ए क्या है, तो ए बताना है एक्स स्क्वायर का गुणांक है। बी हमारा क्या है, बी हमारा एक्स का गुणांक है। सी अपना क्या है, सी एक कांस्टेंट वैल्यू है, सी एक कांस्टेंट मतलब नियत वैल्यू है, ठीक है। अब देखो इसको क्या कहते हैं, इसको भी थोड़ा फॉर्मूला ज्यादा बड़ा हो गया तो साइंटिस्ट ने इनको भी या फिर गणितज्ञों ने इनको भी एक अलग अलग नाम दे दिए, इनके नाम दे दिए, ठीक है। क्या नाम दिए, देखो सबसे हार्ड वैल्यू आपको क्या दिखाई दे रही है इसके अंदर, ये रूट वाली चीज जो है हमें हार्ड लग रही है, ठीक है। देखो b square minus four a c, ये थोड़ी सी हार्ड लग रही है ना, तो इसको फॉर्मूला का जो एब्रीविएट फॉर्म बनाने के लिए इन्होंने क्या किया, इसको डी नाम दे दिया। क्या नाम दे दिया, डी नाम दे दिया, इसको जो है डी नाम दे दिया। मतलब अब हम कह सकते हैं कि minus b plus minus d upon two a. पर ये पता होना चाहिए कि ये डी क्या होता है। देखो डी हमारा क्या होता है, डिस्क्रिमिनेंट बोलते हैं इंग्लिश में, और हिंदी में बोलते हैं विविक्तिकर, ठीक है, विविक्तिकर ऐसा बोलते हैं, ठीक है, और इंग्लिश में बोलते हैं डिस्क्रिमिनेंट, ठीक है। अब देखो b square minus four a c को क्या नाम दे दिया, डी नाम दे दिया, ठीक है, डी यहां पर हमने नाम दे दिया।
पता क्या होना चाहिए कि बी क्या है, ए क्या है, सी क्या है, साथ ही साथ में फॉर्मूला याद करना है, साथ ही साथ में डी का मतलब हमें याद करना है, क्योंकि आगे जो आने वाला है वो इस डी के आधार पर हमें पता लगाना पड़ेगा। ठीक है, अब देखो ये डी आपको क्यों बताया, आपने इस वीडियो की शुरुआत में एक बात सुनी होगी कि हमें क्या क्या ज्ञात करना है, हमें x की वैल्यू ज्ञात करनी सीखनी और साथ ही साथ में x के जो मूल होंगे वो कौन से समान होंगे, कौन से असमान होंगे, ये हमें देखने को जो है यहाँ पर क्वेश्चन के अंदर देखने को मिल सकता है कि कभी एग्जाम में पूछ ले कि इक्वेशन दे देंगे और पूछ लेंगे कि इनके मूल समान है या मूल इनके क्या है, असमान है, ये अपने को एग्जाम के अंदर पूछ लिया जाएगा। तो एक शॉर्ट ट्रिक निकालने के लिए यहाँ पर इस फॉर्मूले का जो है हमने यूज किया। ठीक है, क्या किया, शॉर्ट ट्रिक निकालने के लिए। लेट सपोज आपको एग्जाम में पूछा जाता है कि मूल होंगे, समान होंगे, असमान होंगे या फिर काल्पनिक होंगे, काल्पनिक होंगे, ये अपने को एग्जाम के अंदर पूछा जा सकता है। तो एक तो तरीका है कि हम पूरा का पूरा उसके फैक्टर करें, टुकड़े करें, जैसे कि पिछले क्वेश्चन में हमने यहाँ पर किए थे, जो कि हमने यहाँ पर किए थे, या तो हम टुकड़े करके निकाल सकते हैं, अगर टुकड़े करने का तरीका समझ में आ जाता है तो उससे निकाल लीजिए, और शॉर्टकट अगर आप चाहते हैं निकालना तो उसको देखो इस तरीके से हम निकाल सकते हैं। देखो d जो है हमारा इक्वल टू जीरो आ जाए, d जो है जो ग्रेटर देन जीरो आ जाए, d जो है हमारा इक्वल टू और d जो है हमारा लेस देन जीरो भी आ सकता है। मतलब कि अगर <clears throat> जो d है हमारा, d के वैल्यू अगर हमारी जीरो से बड़ी आती है तो मूल क्या होंगे, वास्तविक होंगे और असमान होंगे। D इक्वल टू अगर जीरो आ जाता है तो मूल हमारे क्या होंगे, समान होंगे और वास्तविक होंगे। ठीक है, अगर d जो है लेस देन जीरो आ जाता है, मतलब जीरो से छोटा आ जाता है, तो हमारे मूल क्या होंगे, काल्पनिक होंगे, काल्पनिक। ठीक है, और क्या होंगे, काल्पनिक के साथ साथ में यहां पर हमारे हो जाएंगे असमान। अब देखो मूल जो होते हैं वो हमारी x की वैल्यू होती है, मतलब कि x की जो निकाले जाने वाली वैल्यू है उसकी अगर हम भविष्यवाणी करना चाहे बिना मूल निकाले, मतलब बिना फैक्टर किए, मतलब कि ये वाला जो प्रोसेस हमने यहाँ पर किया था, ये प्रोसेस किया किए बिना अगर हमें एक भविष्यवाणी करनी है, जैसे क्वेश्चन दे दिया ये वाला, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन दे दिया, अब ये वाला तरीका किए बिना हमें बताना है कि मूल जो होंगे वो किस टाइप के होंगे, समान होंगे, असमान होंगे या काल्पनिक होंगे। तो ये d की वैल्यू जो है d greater than zero, d less than zero और d इक्वल टू जीरो, ये हमें याद रखना पड़ेगा। D ग्रेटर देन जीरो है, इसका मतलब मूल जो होंगे असमान होंगे, ठीक है, d इक्वल टू ज़ीरो है मतलब मूल हमारे क्या होंगे, समान होंगे, और यहाँ पर हमारे क्या हो जाएगा, काल्पनिक होंगे। अब देखो इसको क्वेश्चन के अंदर करेंगे तो अपने को बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब देखो ये d क्या है, इस d को कैसे निकालेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये d क्या है और d को इसको कैसे हम सॉल्व करेंगे। देखो सेम क्वेश्चन वापस आएँगे, लेकिन <clears throat> इस बार टुकड़े किए बिना हम ये बताएँगे कि मूल जो है समान होंगे या फिर मूल हमारे असमान होंगे, ठीक है। तो अभी मैं आपको क्या सिखा रहा हूँ, भविष्यवाणी करना, ठीक है, ये मैं आपको अभी सिखाने वाला हूँ, ठीक है। गणित सीखोगे तो सब कुछ सीख जाओगे, ठीक है। भविष्यवाणी करना मैं आपको सिखाता हूँ। देखो अभी यहाँ पर हमारे पास में ये क्वेश्चन है, हमें बताना है कि मूल, मूलों के प्रकार बताना है, मूलों के प्रकार हमें बताने हैं, मूलों के प्रकार बताने कि मूल कैसे होंगे, समान होंगे। मूल मतलब x की जो वैल्यू है वो समान होंगी या असमान होंगी। तो हमारा एक ही काम होता है, हमें तो d चेक करना है। क्या चेक करना है, d चेक करना है। अब d चेक कैसे करेंगे, d का तो मतलब ही हमें नहीं पता। D का मतलब मैं आपको बता चुका हूं, b square minus four A C. अब इसको कैलकुलेट करेंगे और देखेंगे क्या ये जीरो से छोटा है, क्या ये जीरो से बड़ा है या इक्वल टू जीरो है। अब देखो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि b क्या होता है। b जो होता है x का गुणांक, ये होता है हमारा b। X स्क्वायर का गुणांक हमारा क्या होता है, a, और c क्या होता है हमारा कांस्टेंट वैल्यू। कांस्टेंट वैल्यू मतलब जो लास्ट में आती है, जिसमें ना x होता है ना ही हमारा y होता है, कोई भी संख्या नहीं होती, ओनली एक संख्या होती है, कोई भी हमारा चर या फिर वेरिएबल संख्या यहाँ पर नहीं होती। अब देखो कैसे ज्ञात करेंगे, यहाँ पर अपना b कितना है, b है हमारा पांच, यहाँ पर हमारा a कितना है, a है हमारा टू मतलब कि दो। C क्या है, c बारह है या माइनस बारह है, c हमारा है माइनस का बारह, c हमारा है माइनस का बारह। अब देखो कैलकुलेट करो इसको, b का स्क्वायर मतलब b कितना है, b है हमारा पांच का स्क्वायर माइनस वैसा का वैसा, फोर वैसा का वैसा, a कितना है, a जो है हमारा यहाँ पर दो, और c कितना है, c है हमारा माइनस का बारह, पांचम पच्चीस, ठीक है, माइनस देखो चार दूनी आठ, ये हो गया आठ, और यहाँ पर हमारा माइनस का बारह। अब देखो उसके बाद में पच्चीस वैसा का वैसा, अब क्या करना है, बारह की गुणा करो आठ के साथ में, कितना आएगा नाइन्टी सिक्स, ठीक है। अब देखो ये संख्या है माइनस की और ये संख्या है माइनस की, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है। अब देखो अब हमें जोड़ने की जरूरत नहीं है यहाँ पर। अब ये देख लो कि ये जीरो से बड़ा आ रहा है या छोटा आ रहा है, भाई छियानवे में पच्चीस जोड़ेंगे तो कितना आएगा, एक सौ इक्कीस आएगा, which is greater than zero. और जीरो से जब बड़ा होता है तो मूल कैसे होते हैं, मूल होते हैं वास्तविक।
और असमान। ठीक है, अब देखो बिना x की वैल्यू निकाले ही हम बता सकते हैं, बिना x की वैल्यू निकाले ही हम ये भविष्यवाणी कर सकते हैं कि वैल्यू जो होगी वो जो मूल होंगे वो वास्तविक और क्या होंगे, असमान होंगे। ठीक है, अब देखो, अब हम चेक करते हैं कि जहाँ पर हमने ये क्वेश्चन निकाला था क्या वहाँ पर मूल असमान आ रहे हैं या नहीं आ रहे। ठीक है, चलो चेक करते हैं। ये देखो, ये देखो मूल यहाँ पर क्या है हमारे, पहले क्वेश्चन चेक करते हैं। क्वेश्चन नंबर था हमारा टू एक्स स्क्वायर वाला। ठीक है, देखो two x square five x minus twelve, इसके पहले हमने मूल निकाले थे और मूल निकाले थे तो हमारा क्या क्या आया था, माइनस का फोर आया था और और हमारा थ्री बाई टू आया था। इसका मतलब मूल क्या होने चाहिए, अलग अलग होने चाहिए। अब देखो हमने यहाँ पर जो भविष्यवाणी की है ये भी हमारा मूल क्या दिखा रहा है, ये भी मूल देखो अलग अलग, असमान मतलब अलग अलग दिखा रहा है। इसका मतलब जो हमने ज्ञात किया है वो बिल्कुल सही है, मतलब आपकी भविष्यवाणी बिल्कुल सही है। उसके बाद में देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है। अब इसके हमें क्या बताने हैं, हमें मूल बताने हैं कि मूलों का प्रकार बताना है, मूलों का प्रकार बताना है। ठीक है, मूल कैसे होंगे इसके समान असमान वो बताना है। ठीक है, उसके लिए मैंने एक आपको मंत्र बताया था, B square minus four A C, B square minus four A C, मतलब कि डी इक्वल टू में चेक करना है, डी चेक करना है, और डी हमारा क्या है, B square minus four A C. चलो भाई चेक करते हैं, बी क्या होता है हमारा, बी होता है दो, दो हो जाएगा यहाँ पर, क्योंकि बी का मतलब क्या होता है, एक्स का गुणांक, एक्स का गुणांक हमारा दो, और ए का मतलब क्या होता है, जो एक्स स्क्वायर का गुणांक है, देखो एक्स स्क्वायर का गुणांक कितना है, वन हो जाएगा। ठीक है, जिसके गुणा में कुछ भी नहीं लिखा हुआ इसका मतलब उसके गुणा में कितना है, वन है, और सी अपना क्या है, सी अपना है वन। अब देखो बी स्क्वायर, ये है बी, चलो टू का स्क्वायर माइनस वैसा का वैसा फोर वैसा का वैसा, ए का वैल्यू है वन, सी का वैल्यू है वन। अब देखो बी का स्क्वायर मतलब चार माइनस चार इक्वल टू कितना आ गया, जीरो। ठीक है, इक्वल टू हमारा क्या आ गया, जीरो, मतलब डी की वैल्यू जो है हमारी इक्वल टू जीरो आ गई। अब देखो डी की वैल्यू इक्वल टू जीरो का मतलब हमारा क्या होता है, मूल वास्तविक व समान, वास्तविक और समान। <coughs> देखो डी की वैल्यू जो थी ये देखो, ये यहाँ पर देखो डी की वैल्यू जब जीरो होती है तो मूल क्या होते हैं, समान होते हैं, और हमारे क्या होते हैं, वास्तविक होते हैं। ठीक है, मूल समान का मतलब क्या हो गया कि जो x की वैल्यू जो हमारी यहाँ पर निकल रही है वो हमारे सेम निकलेगी, मतलब x की दो वैल्यू निकलने वाली और x की दोनों वैल्यू हमारी क्या होनी चाहिए, समान होनी चाहिए। ये हमारी भविष्यवाणी कहती है। ठीक है, अब ये x की वैल्यू हमने यहाँ पर निकाली थी, उस क्वेश्चन में हम चेक कर लेते हैं क्या वास्तव में मूल जो है हमारे समान आ रहे हैं या नहीं आ रहे। ठीक है, अब ये देखो ये देखो ये x की वैल्यू माइनस वन आ रही थी, ये वैल्यू निकाले बिना ही हमने क्या बता दिया कि मूल जो है हमारे यहाँ पर समान आने चाहिए और जो हमने यहाँ पर क्वेश्चन में किया है हमारे क्या आ रहे हैं, मूल यहाँ पर समान आ रहे हैं, ठीक है। तो देखो सेम चीज हो रही है, इसका मतलब अगर हमें डायरेक्ट कोई मूलों का प्रकार पूछ ले कि मूल समान होंगे या असमान, तो हम डिस्क्रिमिनेंट की सहायता से d equal to b square minus four A C को चेक कर कर हम बता सकते हैं कि मूल जो है हमारे कैसे होंगे, ठीक है। उसके बाद भी देखो <coughs> इसमें भी हमें मूलों की प्रकृति ज्ञात करनी है, तो d मतलब कि b square minus four A C हमें करना है। अब देखो b हमारा क्या होता है, ग्यारह का स्क्वायर माइनस वैसा का वैसा फोर वैसा का वैसा, ए क्या होता है जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट मतलब वन, और सी हमारा क्या है तीस है, सी हमारा क्या हो जाएगा तीस हो जाएगा। अब देखो ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस माइनस देखो चार तीय बारह मतलब एक सौ बीस, तो एक which is greater than zero, और ग्रेटर देन जीरो के लिए जीरो से जब भी डी की वैल्यू बड़ी आती है तो मूल क्या होते हैं, मूल होते हैं हमारे असमान, ठीक है, और साथ ही साथ में वास्तविक, ठीक है। और ये हम पहले निकाल चुके हैं कि मूल असमान और वास्तविक, ठीक है। ग्यारह एक्स वाला देखो क्वेश्चन, ये देखो मूल क्या है वास्तविक और असमान यहाँ पर, और जो हमने निकाला है वो भी वास्तविक और असमान, ठीक है। उसके बाद में देखो next x square plus x minus thirty, हमें क्या चेक करना है b square minus four A C. B अपना क्या है यहाँ पर वन है, वन का स्क्वायर माइनस फोर, और ए की वैल्यू है हमारी वन और सी की वैल्यू है माइनस थर्टी, माइनस थर्टी, तो वन की जगह वन रख देंगे, माइनस देखो माइनस इंटू माइनस तो कितना क्या हो जाएगा प्लस, तो चार तीय बारह एक सौ बीस, तो कितना आ जाएगा एक सौ इक्कीस which is greater than zero, और ग्रेटर देन जीरो इसका मतलब मूल क्या हो जाएंगे हमारे यहाँ पर अलग अलग जो है हमारे यहाँ पर मूल हो जाएंगे। मूल कैसे हो जाएंगे हमारे यहाँ पर, मूल जो है हमारे अलग अलग यहाँ पर हो जाएंगे। अब उसके बाद में देखो एक लास्ट क्वेश्चन मैं करवा देता हूँ, उसके बाद में एक क्वेश्चन आपके लिए ये वाला होमवर्क के अंदर रहेगा, ठीक है। इसके टुकड़े करने और मूलों का प्रकार बताना, ये दोनों आपके लिए होमवर्क के अंदर <clears throat> रहने वाला है, ठीक है। अब देखो b square minus four A C, ठीक है, देखो b क्या है सेवन है, तो सेवन का स्क्वायर माइनस वैसा का वैसा फोर वैसा का वैसा, ए की जगह हमारा क्या आ जाएगा वन, ए का मतलब होता है एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट जो कि हमारा है वन, और सी क्या होता है, सी होता है जो यहाँ पर जो संख्या लिखी होती है विद साइन निशान के साथ में, तो यहाँ पर आ जाएगा प्लस का ट्वेल्व। अब देखो बारह चौके अड़तालीस प्लस इंटू माइनस माइनस आ जाएगा, ठीक है, अड़तालीस, और ये क्या है सातों सातों उनचास, ठीक है, तो वन आ जाएगा which is greater than zero, इसका मतलब मूल क्या हो जाएंगे, मूल हो जाएंगे हमारे असमान, मूल हमारे असमान यहाँ पर हो जाएंगे।
ठीक है, उसके बाद में देखो ये एक क्वेश्चन जो है ये आपके लिए होमवर्क के अंदर रहेगा, आपको होमवर्क के अंदर ये क्वेश्चन ट्राई करना है, ठीक है, और मूल इसके निकालने हैं, साथ ही साथ में एक्स की वैल्यू भी आपको फाइंड आउट करनी है। उसके बाद में देखो एक भागफल पर में आती है, ठीक है, ये भी थोड़ी इंपॉर्टेंट बनती है और अपने को ये फॉर्मूला याद रखना है, ठीक है, ये फॉर्मूला अपने को याद करना है, ठीक है। अब देखो होता क्या है, जैसे मैं यहाँ पर लिखूं, जैसे यहाँ पर है बीस, यहाँ पर है पांच, इस भाग को लगाओ, पांच चौके बीस, तो यहाँ पर क्या आ गया बीस। लेट सपोज यहाँ पर बीस ना करके हम कर लेते हैं ट्वेंटी वन, इक्कीस, तो कितना बच जाएगा एक। अब देखो अगर मुझे ये संख्या प्राप्त करनी है, मतलब मुझे क्या प्राप्त करना है, मुझे भाज्य प्राप्त करना है। देखो मुझे भाज्य प्राप्त करना है तो मैं कैसे करता हूं, मैं पांच इंटू चार बीस और एक इक्कीस, मतलब कि मैं देखो भाज्य अगर मुझे निकालना हो तो मैं कैसे निकाल सकता हूं, भागफल, मतलब देखो इसको कहते हैं भाजक, ठीक है, भाजक, और इसको कहते हैं भागफल, ठीक है, और इसको कहते हैं शेषफल, ठीक है। तो देखो कैसे करेंगे, भाजक की गुणा अगर मैं भागफल में कर दूं, भागफल में कर दूं, और उसके अंदर अगर मैं शेषफल जोड़ दूं, ठीक है, देखो इसमें भी हो रहा है पांच इंटू चार, पांच के बीस एक इक्कीस, मतलब भागफल की गुणा, भागफल की गुणा भाजक के साथ में करके शेषफल जोड़ दूं। देखो भागफल की गुणा भाजक के साथ में करके अगर मैं शेषफल उसमें जोड़ दूं तो मुझे क्या मिल जाता है, भाज्य मिल जाता है, ठीक है। यही अपना फॉर्मूला है। देखो भाज्य क्या होता है, ये है भाज्य, ये होता है हमारा भाज्य। ये कैसे मिलेगा, भाजक मतलब कि भाजक की गुणा भागफल के साथ में करके शेषफल जोड़ना। देखो भाजक की गुणा भागफल के साथ में करके हमें क्या करना है, उसमें शेषफल जोड़ना है, ठीक है। ये क्या रहेगा अपना तरीका रहेगा। अब देखो इसको इंग्लिश के शब्दों में जब डिनोट किया जाता है तो A equal to B Q plus R. R जहां पर क्या होता है, रिमाइंडर होता है, मतलब कि शेषफल होता है। क्यू जो होता है हमारा क्या होता है, क्वोशेंट होता है, ठीक है, क्वोशेंट मतलब कि जिससे हमें गुणा करनी होती है, ठीक है। मतलब कि देखो बी तो ये हो जाएगा और ये हमारा क्या हो जाएगा, क्वोशेंट हो जाएगा, मतलब कि भागफल को बोलते हैं क्वोशेंट। और ए क्या होता है हमारा, ए जो होता है हमारा भाज्य, भाज्य होता है, ए जो, जो होता है हमारा भाज्य होता है, ठीक है। अब इसके ऊपर देखो किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। एक एग्जांपल मैं आपके पास लिए यहाँ पर लेकर आया हूं। देखो इसमें क्या दिया गया है, किसी बहुपद को x square x square plus x plus one से विभाजित किया गया, ठीक है। मतलब कि देखो अपने को क्या निकालना है, किसी भाज्य, मतलब ये संख्या तो अपने को निकालनी है, और इसने क्या कहा है कि किसी भाज्य को, मतलब इस संख्या को इस संख्या से डिवाइड किया गया, मतलब ये संख्या यहां पर है, ठीक है, ये संख्या यहां पर है, इसका मतलब ये क्या हो जाएगा हमारा अपना भाजक है, ठीक है। और ये क्या होता है हमारा भाज्य, और यहां पर होता है अपना भागफल होता है, और ये भागफल कितना दे रहा है? विभाजित करने पर भागफल देखो x माइनस वन है, भागफल अपना है x माइनस वन और शेषफल चार प्राप्त होता है, शेषफल चार प्राप्त होता है। जब हमें भाज्य निकालना होता है तो हम क्या करते हैं, इसकी और इसकी गुणा करते हैं। इसकी और इसकी गुणा मतलब क्या हो गया, x square plus x minus one की गुणा किससे करते हैं, x माइनस वन से करते हैं, और साथ में शेषफल यहाँ पर अपने जोड़ देते हैं। यही अपना फॉर्मूला था। देखो शेषफल, <clears throat> देखो भाज्य निकालना है अपने को तो बराबर में क्या है, भाज्य है, ये हो गया अपना भाज्य। उसके बाद में क्या करना है, भाजक की गुणा भागफल से करनी है, ठीक है। तो भाजक की गुणा भागफल से, देखो ये है भाजक, इसकी गुणा क्या करनी है, भागफल से करनी है। तो देखो भाजक इंटू भागफल, बाद में क्या करना है, शेषफल को जोड़ना, तो ये शेषफल हमने यहाँ पर जोड़ दिया। अब देखो क्या करना पड़ेगा, इस, इनकी आपस में करनी है हमें गुणा, इसकी करना है अपने को गुणा। तो देखो कैसे करेंगे, ठीक है। अब देखो गुणा करने के लिए हमने देखा था कि प्रत्येक को डिस्ट्रीब्यूट करना है, ठीक है, बांटना है। देखो एक्स स्क्वायर को बांट दिया एक्स माइनस वन के साथ में, एक्स को बांट दिया एक्स माइनस वन के साथ में, और माइनस वन को बांट दिया एक्स माइनस वन के साथ में, और प्लस का फोर हमारा वैसा का वैसा यहाँ पर चल रहा है, ठीक है। अब देखो, देखो एक्स स्क्वायर इंटू एक्स क्या आ जाएगा, एक्स क्यूब। एक्स स्क्वायर की गुणा जो माइनस वन से करेंगे तो माइनस का एक्स स्क्वायर, अब एक्स की गुणा एक्स से तो एक्स स्क्वायर, और एक्स की गुणा माइनस वन से तो माइनस का एक्स आ जाएगा। माइनस का वन से गुणा करेंगे तो देखो एक्स इंटू वन तो एक्स आएगा, और प्लस इंटू माइनस तो माइनस आ जाएगा, और वन इंटू वन वन, लेकिन माइनस माइनस प्लस, और ये यहाँ पर आ जाएगा फोर, यहाँ पर जो फोर हमारा चल रहा है, ठीक है। उसके बाद में देखो, ये देखो, ये देखो एक है प्लस का एक्स स्क्वायर, एक है माइनस का एक्स स्क्वायर, ये घट जाएँगे आपस में, ठीक है। उसके बाद में देखो यहाँ पर क्या बच गया, ये बच गया एक्स क्यूब, माइनस का एक्स माइनस का एक्स तो माइनस के दो एक्स, और वन और फोर कितने हो जाएँगे फाइव। तो ये अपना क्या आ जाएगा, ये अपना आ जाएगा बहुपद, या फिर हम कह सकते हैं भाज्य जो है अपना ये आ जाएगा, ठीक है। ये अपना तरीका रहेगा भागफल प्रमेय को यूज करने का, कि बस पता क्या होना चाहिए अपने को, भाजक क्या है, भागफल क्या है, और भाजक कहाँ पर लिखते हैं, भागफल कहाँ पर लिखते हैं, तो उससे हम सभी क्वेश्चन कर सकते हैं। और पैटर्न हमारा बिल्कुल यही रहता है, इससे पैटर्न चेंज नहीं होता, ना ही कोई एडवांस लेवल इसका कोई बनता है। तो आज की क्लास के अंदर हमने बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो यहाँ पर डिस्कशन किया है। अगर आपको थोड़ा सा कम समझ में आए तो वीडियो जो है दोबारा जरूर देखना, क्योंकि उसके अंदर जो प्रैक्टिस करवाई गई है वो आपको दोबारा खुद से करनी है। और जब हम खुद से करेंगे तो उनके फैक्टर और टुकड़े करने हम बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से सीख जाएँगे, और ये फैक्टर करने हमें बहुत ही ज़्यादा यूज आने वाले हैं। तो इसी तरीके से बने रहिए एनडीसी क्लासेज के साथ में। Keep learning, keep growing with NDC classes. Thank you.